नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए जनरल नॉलेज के 10 बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। तो दोस्तों अगर आप army, air force, navy, RPF, CRPF और अदर डिफेंस एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें। तो दोस्तों मैं आपके लिए बता देना चाहता हूँ, ये वीडियो केवल डिफेंस के एग्जाम जैसे army, air force, navy, RPF, CRPF, CISF, ITBP, SSB, BSF और अदर डिफेंस एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इस वीडियो में एक एक प्रश्न महत्वपूर्ण है और आपको यह वीडियो एंड तक देखना चाहिए। और एग्जाम्स में निश्चित सफलता प्राप्त करने के लिए हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों इस वीडियो में केवल 10 क्वेश्चंस होंगे जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, क्वेश्चन नंबर 1 है, टाइफाइड किस हिस्से को प्रभावित करता है? टाइफाइड किस हिस्से को प्रभावित करता है? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए यकृत, ऑप्शन बी फेफड़ा, ऑप्शन सी पेट, ऑप्शन डी आंत। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी आंत। तो टाइफाइड जो है वो किसके लिए प्रभावित करता है? आंत के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 1 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी आंत। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शरीर का कौन सा अंग पोलियो से प्रभावित होता है? ऑप्शन है आपके नेत्र, ऑप्शन बी है तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन सी है आपका दोस्तों त्वचा, और आपका लास्ट एंड ऑप्शन है आपका ऑप्शन डी नाखून। तो शरीर का कौन सा अंग है जो पोलियो से प्रभावित होता है? तो दोस्तों पोलियो से तंत्रिका तंत्र जो है वो प्रभावित होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 2 का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी तंत्रिका तंत्र। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 3, मानव शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए 201, ऑप्शन बी 206, ऑप्शन सी है आपका 218 और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों मानव शरीर में कुल 206 हड्डियाँ होती हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 3 का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी 206। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 4, स्कर स्कर्वी किस विटामिन की कमी से होता है? तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर आ चुके हैं। Option A A vitamin A, option B vitamin C, option C vitamin D, A option D इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि स्कर्वी किस विटामिन की कमी से होता है। तो दोस्तों स्कर्वी जो है वो विटामिन सी की कमी से होता है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हमारे शरीर में लाल रक्त कोशिकाएं कहाँ बनती हैं? हमारे शरीर में लाल रक्त कोशिकाएं कहाँ बनती हैं? ऑप्शन है आपके हृदय में, ऑप्शन बी अस्थि मज्जा में, ऑप्शन सी गुर्दे में एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हमारे शरीर में जो लाल रक्त कोशिकाएं हैं वो बनती हैं, तो क्वेश्चन नंबर फोर फाइव का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी अस्थि मज्जा में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं अपने चैनल पर जनरल नॉलेज, करंट अफेयर्स और जॉब नोटिफिकेशंस लेकर आता रहता हूँ। और दोस्तों वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है वो आप डिस्क्रिप्शन से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है उसको आप डिस्क्रिप्शन में मैं उसका डाउनलोड का लिंक दे दूंगा, उसके लिए आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारी वस्तु को पानी में डुबोने से वह हल्की महसूस होती है, इसका कारण क्या है? आपने देखा होगा कि भारू भारी वस्तु को अगर हम पानी में डुबो दें तो वह बहुत ही हल्की महसूस होती है, उसका कारण क्या है? ऑप्शन है आपके उत्प्लावन, ऑप्शन बी त्वरण, ऑप्शन सी घर्षण एंड ऑप्शन डी गुरुत्व। तो दोस्तों इसका जो कारण है कि भारी वस्तु को हम पानी में डुबोते हैं तो वो हल्की महसूस होती है, उसका कारण है दोस्तों उत्प्लावन। उत्प्लावन के कारण ही किसी भी भारी चीज़ को हम अगर पानी में डुबोते हैं तो वो बहुत ही हल्की महसूस होती है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए उत्प्लावन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, भिंडी का वनस्पतिक नाम क्या है? भिंडी का वनस्पतिक नाम क्या है? तो दोस्तों भिंडी का जो वनस्पतिक नाम है उसका ऑप्शन हैं आपके Pisum sativum, Hibiscus esculentus, option C Brassica rapa, option D Beta vulgaris. तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी हिबिस्कस एस्कुलेंटस। तो भिंडी का वनस्पतिक नाम क्या है? हिबिस्कस एस्कुलेंटस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, माचिस में कौन सा पदार्थ उपयोग किया जाता है? माचिस में कौन सा पदार्थ उपयोग किया जाता है? ऑप्शन आपके N A, option B M G, option C सफ़ेद फास्फोरस एंड ऑप्शन डी लाल फास्फोरस। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि माचिस में जो पदार्थ यूज किया जाता है वो लाल फास्फोरस होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन डी लाल फास्फोरस।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, शरीर तंत्र प्रणाली को निम्न में से कौन नियंत्रित करता है? शरीर तंत्र प्रणाली को निम्न में से कौन नियंत्रित करता है? ऑप्शन है आपके हार्मोन्स, फेफड़ा, गुर्दा और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर है इनमें से कोई नहीं। जो शरीर तंत्र प्रणाली है उसके लिए हार्मोन्स, फेफड़ा, गुर्दा कोई भी नियंत्रित नहीं करता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर इनमें से कोई नहीं। तो दसवां क्वेश्चन है हमारा आज का और लास्ट क्वेश्चन, ऑप्टिकल फाइबर किस क्षेत्र में बहुत उपयोगी है? ऑप्टिकल फाइबर किस क्षेत्र में बहुत उपयोगी है? ऑप्शन है आपके संचार व्यवस्था, ऑप्शन बी परिवहन, ऑप्शन सी खेलकूद या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ऑप्टिकल फाइबर जो है वो संचार व्यवस्था के क्षेत्र में जो है बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन ए संचार व्यवस्था। तो आप याद रखिएगा यहाँ पे कि जो ऑप्टिकल फाइबर है वो संचार व्यवस्था के क्षेत्र में बहुत उपयोगी है। तो ये दस क्वेश्चंस थे। ये दस क्वेश्चंस आपके डिफेंस के एग्जाम्स आने वाले के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा। तो दोस्तों जो इस चैनल पर आज ये वीडियो को नहीं देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं उन दोस्तों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहे। तो चलिए दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।